जय हिंद साथियों, आज हम ज्योग्राफी मेंस का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक agro ecology या कृषि पारिस्थितिकी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। कृषि पारिस्थितिकी यह जो टॉपिक है ये पेपर वन ज्योग्राफी मेंस का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। ज्योग्राफी पर आज हमारा यह फर्स्ट लेक्चर है, तो चलिए शुरुआत करते हैं agro ecology टॉपिक की। इस टॉपिक में हम जिन जिन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो इसमें हम देखेंगे agro ecology की डेफिनेशन, इसका निर्धारण कैसे किया जाता है, agro ecology क्षेत्रों का निर्धारण कैसे किया जाता है, agro ecology को कैसे अप्लाई किया जाता है या इम्प्लीमेंटेशन कैसे किया जाता है, इसके प्रमुख घटक क्या होंगे, कृषि पारिस्थितिकी के भारत में क्षेत्र कौन से हैं उसका विवरण, कृषि पारिस्थितिकी का महत्व और इसके लाभ, इन चीज़ों के बारे में हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे गाइस। तो बने रहिए इस लेक्चर में शुरू से आखिरी तक, ये टॉपिक आपका कंप्लीट इसी वीडियो लेक्चर से कवर हो जाएगा। ये जो चित्र बना हुआ है ये भारत की कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों के बारे में ही है, आगे इसमें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है गाइस, सबसे पहले कृषि पारिस्थितिकी की परिभाषा देखते हैं। अगर मैं सरल या इजी लैंग्वेज में कहूँ तो कृषि पारिस्थितिकी से आशय है कृषि उत्पादन प्रणालियों को अप्लाई करते हुए या उन्हें लागू करते हुए पर्यावरण संरक्षण का ज्ञान होना, उसके साथ खेती करना ही कृषि पारिस्थितिकी है। बुक लैंग्वेज की अगर बात करें तो देखते हैं गाइस, कृषि पारिस्थितिकी से आशय कृषि उत्पादन प्रणालियों से संबंधित पर्यावरणीय प्रक्रियाओं के व्यवस्थित अध्ययन को ही कृषि पारिस्थितिकी कहते हैं। तो सिंपल अर्थ में बहुत सिंपल डेफिनेशन है इसकी कि जब भी हम कृषि करेंगे तब पर्यावरण का संरक्षण उसके साथ साथ करना ही कृषि पारिस्थितिकी है। इसमें खेती से होने वाली इसमें खेती से होने वाली पर्यावरणीय हानि, चाहे वो प्रदूषण हो, वनों या वन्य जीव की क्षति हो, कोई अन्य दुष्प्रभाव हो, को कम करने वाले उपाय विकसित करने पर बल दिया जाता है। ठीक है, क्लियर है, बहुत सिंपल और बेसिक डेफिनेशन है। ये कॉन्सेप्ट जो है कृषि पारिस्थितिकी वर्तमान में बहुत अधिक लोकप्रिय हो गया है या काफ़ी उपयोगी हो गया है, क्योंकि आज हम कई पर्यावरणीय चुनौतियों को फेस कर रहे हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज, जैसे ग्लोबलाइजेशन, और इस फेज़ में इस तरह की तकनीक काफ़ी अनुकूल है, पर्यावरण अनुकूल है और ये हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए भी लाभदायक हो सकती है। ठीक है गाइस, कृषि पारिस्थितिकी का निर्धारण। तो गाइस, कृषि पारिस्थितिकी का निर्धारण जो होता है वो बहुत बेसिक फैक्टर्स के आधार पर होता है। भारत में लगभग 20 कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं और इसका निर्धारण देखते हैं। जिस क्षेत्र में कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र का निर्धारण करता करना है उस क्षेत्र की मिट्टी, सॉइल को देखते हैं, फसल वृद्धि काल को देखते हैं, स्थलाकृति विज्ञान या टोपोग्राफी को देखते हैं किस तरह का है, और जैव जलवायु, इन चीज़ों के बारे में अध्ययन या स्टडी करने के बाद कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र का निर्धारण किया जाता है। ठीक है गाइस, भारत में 20 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेश हैं और उप प्रदेशों की बात करें तो 60 है, जिन्हें हम आगे डिस्कस करेंगे। गाइस, ये आपको इतना समझ आया होगा। अब नेक्स्ट अब नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे कि कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र जो है उसका अप्लाई या इम्प्लीमेंटेशन किन आधारों पर होता है। हम देखते हैं कृषि पारिस्थितिकी पद्धति को कैसे अपनाया जाता है और इसके लिए कौन से प्रमुख घटक होंगे। तो गाइस सबसे पहला जो घटक है हमारा इसमें जैविक खाद। कृषि पारिस्थितिकी के लिए जैविक खाद एक बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि जिस तरह की आधुनिक खेती में फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स का उपयोग किया जाता है वो पर्यावरण के लिए बेहद हानिकारक होता है। उसकी जगह पर या उसके सब्सटीट्यूट के के रूप में जैविक खाद को अपनाया जाता है। जैविक खाद में गोबर, कंपोस्ट और हरी खाद को विशेष रूप से स्थान दिया जाता है। जैविक खाद के प्रयोग से पर्यावरण को न्यूनतम किसी प्रकार की क्षति नहीं होती है, साथ ही पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन होता है। जैविक खाद के रूप में कुछ राइजोबियम, एजोबैक्टर, नील हरित शैवाल, एनाबिना, एजोला आदि बैक्टीरियाज को भी उपयोग किया जाता है जो कि कृषि का उर्वरता बढ़ाते हैं। तो गाइस जैविक खाद एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है इसमें कृषि पारिस्थितिकी के लिए। सेकंड है वर्मी कल्चर, अर्थात जो है केचुआ पालन, जैसे हम बोल सकते हैं वर्मी कल्चर मीन्स केचुआ पालन। तो केचुआ पालन के अंतर्गत क्या होता है गाइस, इसमें सबसे पहले केचुओं के माध्यम से, चूँकि केचुए जो होते हैं ये कृषि मित्र होते हैं, ये कृषि की उर्वरता को बढ़ाने का काम करते हैं और और अधिक उपयोगी बनाने के लिए जैविक अपशिष्ट के साथ साथ लाल केचुओं को मिक्स करके उसका वर्मी कंपोस्ट बनाया जाता है, जिससे एक खाद तैयार होता है जो कि खेतों के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए वर्मी कल्चर की पद्धति भी इसमें कृषि पारिस्थितिकी में अपनाई जाती है। इसमें कुछ प्रमुख केचुओं का उपयोग किया जाता है, जैसे African night crawler, tiger worm, India blues. इन केचुओं के नाम भी याद रखिए आप, क्योंकि ये भारत में इन केचुओं का उपयोग किया जाता है। फसल चक्रण, ये फसल चक्रण है। फसल चक्रण में होता है कि एक किसी विशेष प्रकार की फसल के बोने के बाद इसी फसल का उपयोग करना जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में मदद करे और कृषि में जैसे कि खाद्यान्न फसलों को बोने के बाद फलीदार फसलों को लगाना, जिससे कि खेतों के अंदर उर्वरता बनी रहे और उसकी किसी विशेष प्रकार का तत्व खत्म ना हो। ठीक है गाइस, तो ये फसल चक्रण होता है। मिश्रित कृषि, मिश्रित कृषि के अंतर्गत ऐसा होता है कि कृषि के साथ साथ ही पशुपालन के महत्व को अधिक उपयोग करना, कृषि के साथ साथ पशुपालन को बढ़ावा दिया जाता है, ताकि इससे एक और किसानों की वैकल्पिक आय का सृजन होता है। साथ ही उसके लिए जैविक के खेती के लिए गोबर और गोमूत्र का भी इसमें प्रोडक्शन होता है, जो कि इस पद्धति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखेंगे मृदा सुरक्षा। गाइस, हम खेतों से बहुत अधिक उत्पादन लेते हैं तो निश्चित तौर पर उसमें कई प्रकार की कमियां आ जाती है। उन कमियों की पूर्ति के लिए ही मृदा सुरक्षा भी इस दौरान बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसमें मृदा की जांच करना, इसमें मृदा में जिन तत्वों की कमी है उन्हें प्राकृतिक या जैविक रूप से उनकी पूर्ति करना, ठीक है, इस तरह की पद्धतियाँ या इस तरह के उपाय अपनाए जाते हैं। प्रभावशाली जल प्रबंधन, ये भी एक विशेष महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि सिंचाई के बिना खेती करना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए वर्षा जल का अधिक से अधिक संरक्षण करना, उस क्षेत्र में वाटर लेवल को बढ़ाना, इसमें विशेष रूप से जोर दिया जाता है। साथ ही जल ग्रहण क्षेत्रों को समाप्त करना यहाँ पर उसी भूमि को सुधार करना इसमें जल प्रबंधन के अंतर्गत आता है। कीटनाशक प्रबंधन, ठीक है गाइस, आधुनिक खेती में काफ़ी अधिक पेस्टिसाइड और कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है, फर्टिलाइजर्स का उपयोग किया जाता है, जो कि दूरदृष्टि रूप में खेतों के लिए बेहद हानिकारक होते हैं, साथ ही पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाते हैं। तो कृषि पारिस्थितिकी या agro ecology में कीटना कीटनाशक प्राकृतिक या जैविक कीटनाशक का उपयोग किया जाता है, जैसे कि गोमूत्र से बनने वाला, जिसमें हल्दी, नीम की पत्तियाँ, गुड़, ऐसी चीज़ें मिलाकर बनाया जाता है, जो कि कीटनाशक का काम करता है और पर्यावरण के लिए भी वो सही होता है, सुरक्षात्मक उपाय होता है। ठीक है गाइस, खरपतवार प्रबंधन की अगर बात करें तो खरपतवार को नष्ट करने के लिए निंदाई और गुड़ाई का उपयोग करना ज़्यादा सही होता है, जो कि पर्यावरण के लिए भी एक सही साधन माना जाता है, बजाय कि पेस्टिसाइड्स का उपयोग किया जाए फर ठीक है, तो वो खराब माना जाता है। ऊर्जा प्रबंधन की अगर बात करें तो खेतों पर बायोमास, बायोगैस, पवन ऊर्जा, सोलर ऊर्जा, इन चीज़ों को बढ़ावा देना चाहिए ताकि ऊर्जा की समस्या का भी समाधान वहीं पर किया जा सके। ठीक है, ठीक है गाइस, नेक्स्ट अब अपन देख रहे हैं सतत कृषि। सतत कृषि के अंतर्गत गाइस कृषिगत संसाधनों का उपयोग इस प्रकार से किया जाता है कि वर्तमान पीढ़ी के साथ साथ आने वाली पीढ़ी को भी कृषिगत संसाधनों का सही उपयोग करने का मौका मिले। अर्थात जब जब हम इन सभी घटकों का उपयोग सही रूप से करेंगे तो पर्यावरण का संरक्षण होगा, साथ ही कृषिगत संसाधनों का भी बचत और संरक्षण होगा, जिससे आने वाली पीढ़ी भी सही रूप से कृषि का उपयोग कर पाए। तो गाइज़ ये एक कंप्लीट फैक्टर है जो कि कृषि पारिस्थितिकी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन सभी घटकों का पालन करने पर कृषि पारिस्थितिकी का सही रूप से इम्प्लीमेंटेशन हो पाएगा और पर्यावरण और कृषिगत संसाधनों की बचत हो पाएगी। ठीक है गाइज, ये क्लियर है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। अब भारत में कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों के बारे में देखते हैं और उनके विवरण को देखेंगे। एक तरफ आप मैप देख रहे होंगे गाइज, यही कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों का मैप है भारत में, और ये निर्धारण कैसे होता है मैं आपको बता ही चुका हूँ। वहाँ की मिट्टी के आधार पर, वहाँ की जलवायु के आधार पर, वहाँ की स्थलाकृति के आधार आधार पर, वहाँ की फसल वृद्धि के आधार पर, इन चीज़ों के आधार पर कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों का निर्धारण होता है। तो भारत में कुल ऐसे 20 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेश हैं, ठीक है, और कुछ कृषि वैज्ञानिकों द्वारा जो कि भारतीय मृदा संरक्षण और भूमि प्रयोग परियोजना ब्यूरो से संबंधित है, उन्होंने 60 क्षेत्रों में या उप प्रदेशों में इसका विभाजन किया है, ठीक है, जिनके बारे में हम आगे देखने वाले हैं। ठीक है, ये रणनीतियाँ कुछ इस प्रकार से बनाई गई हैं कि ये जिला स्तर तक इनका वर्गीकरण किया गया है ताकि कृषि भूमि जो है उसका दीर्घकालिक उपयोग संभव हो सके, उसके लिए विकास रणनीतियाँ बनाई जा सके। ठीक है, तो आगे देखते हैं अब हम।
भारत के 20 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेश, अब एक एक करके हम इनका विवरण और वर्णन देखेंगे, किस तरीके से इसका विभाजन हुआ है, किन किन क्षेत्रों में है। तो हम पहले 10 और आगे फिर 10 क्षेत्रों के बारे में देखेंगे। तो गाइस पहला क्षेत्र देखते हैं हम। पहला क्षेत्र हमारा है पश्चिमी हिमालय ठंडा शुष्क क्षेत्र। इसको मैप में देखते हैं। मैप में सबसे टॉप पर जो क्षेत्र है वो पश्चिमी हिमालय ठंडा शुष्क क्षेत्र है। इस क्षेत्र का निर्धारण उन्हीं आधारों पर किया गया है जिनके बारे में मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया था। यहाँ का औसत तापमान, वर्षा, यहाँ की मिट्टी, यहाँ का फसल वृद्धि काल, यहाँ का जैव क्लाइमेट, इन सभी आधारों पर पश्चिमी हिमालय ठंडा शुष्क क्षेत्र का निर्धारण किया गया होगा। जैसे यहाँ की फसल की बा-, बात की जाए तो यहाँ पर सेब, केसर, गेहूँ, ज्वार, कुछ मात्रा में गेहूँ ज्वार भी यहाँ पर लगाए जाते हैं। यहाँ की मिट्टी की बात करें तो पर्वतीय क्षारीय क्षारीय मिट्टी पाई जाती है। यहाँ का औसत तापमान 8 डिग्री, वार्षिक औसत तापमान 8 डिग्री सेंटीग्रेड है। यहाँ की वर्षा 40 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। इन्हीं आधार पर यह पहला क्षेत्र भारत में निर्धारित किया गया है। इसी प्रकार दूसरे क्षेत्र की अगर मैं बात करूं तो पश्चिमी मैदानी कच्छ एवं कठियावाड़ प्रायद्वीपीय गर्म शुष्क क्षेत्र है, जो कि थार मरुस्थल वाला क्षेत्र आप देख सकते हैं। ये क्षेत्र यहाँ पर बलुई मिट्टी पाई जाती है। ठीक है गाइस, यहाँ पर जो फसल होती है वो कपास हो गया, गेहूँ, सरसों, इस तरह की यहाँ पर फसलें लगाई जाती है जो कम पानी में भी उत्पादन किया जा सके। ठीक है, यहाँ की जो है वर्षा है वो 40 सेंटीमीटर से कम होती है, 15 से 40 के बीच में होती है। ठीक है, यहाँ की फसल हमने देख ली है। यही सब आधार यहाँ की कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र को निर्धारण करने का आधार है। तीसरा क्षेत्र है कर्नाटक वाला, जो कि आप ब्लू कलर में देख सकते हैं। ये क्षेत्र यहाँ तीसरा क्षेत्र है, गर्म शुष्क क्षेत्र है। यहाँ भी पानी की कमी है, पठारी मिट्टी है यहाँ पर, और यहाँ की फसलें चावल और कुछ इस तरह की हैं जो कि कावेरी नदी यहाँ से होकर जाने के कारण यहाँ पर चावल लगाए जाते हैं। ठीक है गाइस, इसी तरह चौथा क्षेत्र जो है उत्तरी मैदानी क्षेत्र, अरावली सहित गर्म अर्ध शुष्क अर्ध शुष्क क्षेत्र, येलो कलर का जो आप देख रहे होंगे मैप में, ये चौथा क्षेत्र है यहाँ का। ठीक है गाइस, पांचवा क्षेत्र जो है मध्य उच्च भूमि मालवा का क्षेत्र आता है, मैदानी गुजरात एवं कठियावाड़ अर्ध शुष्क क्षेत्र। ठीक है गाइस, तो पांचवा आप यहाँ पर ब्लू वाला क्षेत्र देख सकते हैं। छठे क्षेत्र की अगर मैं बात करूँ तो ठीक इसके नीचे दक्षिणी पठारी एवं घाट गर्म अर्धनम क्षेत्र, ये छठा क्षेत्र है। यहीं पर सातवें क्षेत्र की अगर मैं बात करूँ तो दक्षिणी पठारी तेलंगाना एवं पूर्वी घाट गर्म अर्धनम क्षेत्र आता है। ये सातवां क्षेत्र है जो कि थोड़ा डार्क येलो में देख सकते हैं आप। पूर्वी घाट तमिलनाडु की ऊपरी भूमि एवं दक्षिण पठारी गर्म अर्ध शुष्क क्षेत्र आठवां क्षेत्र है जो कि येलो में कलर में आप देख सकते हैं। इन सभी क्षेत्रों की डिटेल इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि गाइज अगर आपको भारत की मिट्टियों के बारे में, यहाँ की फसलों के बारे में, यहाँ की औसत वर्षा के बारे में अगर मालूम है तो उन्हीं चीज़ों को आपको इधर मेंशन करना है, जिससे कि ये थोड़ा-थोड़ा डिस्क्रिप्शन हो जाएगा। ठीक है गाइस, अगर मैं डिस्कस करने लगा एक एक का तो ये टॉपिक बहुत लंबा हो जाएगा और इसे मेंस में इतना लिखना भी नहीं होता है। इन केस आ जाता है तो आप इतना अगर डिस्क्राइब कर देंगे तो आपका कंप्लीट कवर हो जाएगा। ठीक है, नवा क्षेत्र की अगर बात करें तो ये ब्लू कलर में उत्तर वाला शिवालिक वाला क्षेत्र है और ये उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है, बिहार का क्षेत्र है, ये क्षेत्र आता है। यहाँ के क्षेत्रों के नाम लिख दीजिएगा। यहाँ पर ये नम क्षेत्र है, यहाँ पानी भी अच्छी मात्रा में उपलब्ध है। दसवें क्षेत्र की अगर मैं बात करूँ तो मध्य उच्च भूमि मालवा एवं बुंदेलखंड गर्म और अर्धनम शुष्क क्षेत्र आता है, जो कि आप मैप में देख सकते हैं। बीच वाला जो क्षेत्र है ये दसवां क्षेत्र है। ठीक है गाइस, तो ये एक से लगाकर दस क्षेत्रों को हमने मैप में देख लिया है। अब नेक्स्ट इलेवन से ट्वेंटी तक भी क्षेत्रों को हम देख लेते हैं। ठीक है गाइस, तो इसमें समझने जैसा कुछ नहीं है, पर क्षेत्रों को नाम याद रखने होंगे आपको, उनके बारे में बेसिक डिटेल आपको मालूम होनी चाहिए ताकि आप इनके बारे में डिस्कस कर सकें। ठीक है, इलेवन से ट्वेंटी में देखते हैं, एक छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र है। ठीक है, ये इलेवन नंबर। इसके बाद ट्वेल्व पूर्वी पठारी एवं पूर्वी घाट अर्धनम क्षेत्र, ठीक इसके नीचे ही मिलेगा आपको। थर्टीन क्षेत्र पूर्वी मैदानी गर्म अर्धनम क्षेत्र, जो कि ठीक इसके ऊपर आपको मिलेगा यहाँ पर बिहार वाला क्षेत्र जो नेपाल के पास में है। फोर्टीन वाला क्षेत्र आपको लघु हिमालय वाला क्षेत्र है, ये आपका पश्चिमी हिमालय अर्धनम क्षेत्र है ये। इसी प्रकार fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, तो ट्वेंटी वाला क्षेत्र ये है। अंडमान निकोबार लक्षद्वीप वाले क्षेत्र आते हैं। ठीक है गाइस, ये नाइनटीन वाला पश्चिमी वाला घाट वाला क्षेत्र है, पश्चिमी तटीय मैदान वाला। एटीन वाला क्षेत्र जो है पूर्वी तटीय मैदान वाला क्षेत्र है और इसी के आसपास जो है सेवनटीन और सिक्सटीन वाले क्षेत्र है। तो गाइस इनके नाम याद कर लीजिएगा, एक बार मैप बना लीजिएगा, रफ मैप, उसमें थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा आपको और आप आसानी से डिस्क्राइब कर पाएंगे। बीच के कुछ फोर्टीन फिफ्टीन वाले सभी क्षेत्र यहाँ पर पूर्वोत्तर भारत में है। ठीक है गाइस, तो आप, आपने ये सभी क्षेत्रों को अच्छे से समझा होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं। कृषि पारिस्थितिकी का महत्व एवं इससे लाभ। तो कृषि पारिस्थितिकी के कई लाभ हैं, जैसे सबसे महत्वपूर्ण जो लाभ है वो पर्यावरण का संरक्षण होता है, कृषि उत्पादन क्षमता को बढ़ावा मिलता है, कृषिगत संसाधनों का संरक्षण और संवर्धन होता है, संपूर्ण कृषि क्षेत्र का भौगोलिक निर्धारण होता है और उसी के आधार पर फसलों का निर्धारण होता है। इन सभी चीज़ों के बारे में कहीं ना कहीं बात कर चुका हूँ। इनको अगर डिटेल में डिस्क्रिप्शन करना हो तो आप आराम से कर पाएंगे, क्योंकि इसका महत्व बहुत आसान भी है और आप कर भी पाएंगे।
ठीक है गाइस, तो ये six five marks six marks या इलेवन या फिफ्टीन मार्क्स में आ सकता है महत्व, तो आपको इसमें डिटेल में इसका डिस्क्रिप्शन करना होगा। ठीक है, साथ में इसके लाभ का भी वर्णन कर दें कि इससे पर्यावरण का संतुलन होगा, खेती में लागत में कमी आएगी, स्वच्छ वातावरण मिलेगा, पौष्टिक भोजन मिलेगा, जल संरक्षण होगा, साथ ही ऊर्जा संरक्षण, विभिन्न बीमारियों से बचाव होगा, खाद्य संकट से सुरक्षा होगी। तो ये बहुत आसान छोटे-छोटे से हेडिंग्स हैं जिन्हें आप डिटेल में आराम से डिस्क्राइब कर पाएंगे। ठीक है गाइस, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। उससे पहले कुछ छोटे क्वेश्चंस देख लेते हैं। कृषि पारिस्थितिकी किसे कहते हैं, वर्मी कल्चर किसे कहते हैं, जैविक कृषि, जैविक खाद, कृषि पारिस्थितिकी के लाभ। ये छोटे क्वेश्चंस को आप कमेंट्स में लिख सकते हैं या फिर इसके ऊपर छोटी-छोटी थ्री मार्क्स सिक्स मार्क्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं खुद ही लिखकर। आप चाहें तो इन आंसर्स को Telegram ग्रुप पर भी हमें लिखकर भेज सकते हैं, हम आपको चेक करके आपको सजेशंस देंगे। ठीक है, इसी प्रकार ये टॉपिक से बड़े क्वेश्चन इलेवन और फिफ्टीन से भी आ सकते हैं क्वेश्चन, इसलिए कंप्लीट टॉपिक को अच्छे से कवर करिए। आशा करता हूँ वीडियो लेक्चर आपको अच्छे से पस-, अ, समझ आया होगा। तो गाइस इसी प्रकार के वीडियो लेक्चर देखने के लिए चैनल को लाइक कमेंट करिए, सब्सक्राइब और शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। इसी चैनल पर आपको ज्योग्राफी से संबंधित सभी महत्वपूर्ण टॉपिक आगे मिलते रहेंगे। Thank you for watching.